डूंगरपुर जिले के सिमलवाड़ा क्षेत्र में मंगलवार सुबह हुई भारी बारिश से क्षेत्र में जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। भारी बारिश के कारण गफूर बस्ती में पानी भर गया है। वहीं पानी की आवक होने से वात्रक नदी उफान पर चल रही है और कई गांवों का संपर्क टूट गया है। सिमलवाड़ा Mandli Road पर पुलिया टूटने से रोड बंद हो गई। सिमलवाड़ा क्षेत्र में सुबह करीब 3 से 5 बजे तक भारी बारिश हुई, जिसके चलते कई नदियों में पानी की आवक हो रही है। सिमलवाड़ा क्षेत्र में वात्रक नदी उफान पर है, जिसके कारण नदी पर बनी पुलिया टूट गई और दूसरी तरफ बसे गांव मोर, महुड़ी, जाफरा और गोहलिया से संपर्क टूट गया है। भारी बारिश के चलते सिमलवाड़ा कस्बे में गफूर बस्ती में बारिश का पानी भर गया है। कस्बे में बारिश के पानी के लिए बने नाले पर अतिक्रमण कर दुकान बना दी गई। पानी निकलने के लिए रास्ता नहीं होने पर पानी बस्ती में घुस गया और लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। सिमलवाड़ा से Mandli Road पर पुलिया का काम चलने से गाड़ियों की आवाजाही के लिए बनाया गया बाईपास भी पानी के बहाव में टूट गया और लोगों का आवागमन पूरी तरह से ठप हो गया। सूचना पर PWD XEN RC Meena, executive engineer Naveen Chaudhary मौके पर पहुंचे और आवाजाही बहाल कराने में जुट गए। डूंगरपुर में सोमवार को दिन भर आसमान साफ रहने के बाद रात के समय बारिश का दौर शुरू हुआ, जो मंगलवार सुबह तक रुक रुक कर चलता रहा। इससे सड़कों पर पानी बहने लगा और मौसम सुहाना हो गया। बारिश के कारण सुबह के समय स्कूल जाने वाले बच्चों के साथ ही कामकाजी लोगों की परेशानी हुई। डूंगरपुर में मंगलवार सुबह की शुरुआत आसमान में घनघोर काले बादलों के साथ हुई। इससे कुछ देर बाद रिमझिम बारिश का दौर शुरू हो गया और सड़कों पर पानी बहने लगा और नाले बहने लगे। कई खाली प्लॉट के साथ ही खेतों में पानी भर गया। सुबह के समय दूध, सब्जी और अखबार देने वाले लोगों को बारिश में भीग कर जाना पड़ा। खासकर स्कूल जाने वाले बच्चे बारिश में परेशान हुए। जिला कंट्रोल रूम के अनुसार मंगलवार सुबह 8 बजे तक पिछले 24 घंटे में सबसे ज्यादा बारिश गलियाकोट में 3 इंच यानी 75 mm रिकॉर्ड की गई। दोस्तों, CBC news आपके सहयोग से लगातार बढ़ता जा रहा है। स्वतंत्र पत्रकारिता का सहयोग करने के लिए आपका धन्यवाद। सबसे पहले तो जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब करें, जिसका कोई शुल्क नहीं लगता और बड़ा आसान है। बस नीचे दिख रहे लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाना है और पास में दिख रहे बेल आइकन को भी दबाना है, ताकि आपको अपने CBC news के हर अपडेट्स मिल सके। हमारे Instagram page और facebook page को भी लाइक करें, फॉलो करें, वहां पर भी आपको मिलती है तरह तरह के अपडेट्स। हम पूरे राजस्थान से आपके लिए लाते हैं वो खास खबरें जो आपके लिए ज़रूरी है और वो भी पूरी बेबाकी के साथ। पत्रकारिता के इस मुश्किल दौर में आपकी आवाज़ जिम्मेदारों तक पहुंचाना ही हमारा लक्ष्य है और ये आपके सहयोग के बिना संभव नहीं है। हमारा सहयोग करें, स्वतंत्र पत्रकारिता में अपना योगदान दें और ज्वाइन बटन पर जाकर सदस्यता लें, चाहे सबसे छोटी सहायता के रूप में ही क्यों ना हो। जनता की बेबाक आवाज़ बने रहें, उसके लिए सहयोग आपको ही करना है। सब्सक्राइब करिए और ज्वाइन बटन पर क्लिक कर सदस्यता ग्रहण कीजिए।